खीवी के साथ बदलते भर की शाथ नमस्कार आप देख रहे हैं दूर दर्शन किसान मौसम खबर में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ जोटसना मौसम खबर में जानेंगे कहां होगी बरसाथ कहा रहेगा मौसम साफ कैसी रहेगी तापमान की स्थिती साथी किसानों के लिए कृशी सलावी लेकिन सबसे पहले आई ये शुरुबात करते हैं आज की पाँच बड़ी खबरों के साथ जिसमें हम सबसे पहले जो है वो आपको जानकारी देने वाले हैं बिहार के बारे में यहाँ पर एका दुका जगा जो है वो घना कोहरा चाने की संभावना है इसके बादा ये रुक कर लेते हैं आसम का यहाँ पर भी कुछ एक हिस्सों में घना कोहरा चा सकता है तो वहीं अगले 24-48 घंटों के दौरान तमिलनाडू में कहीं कहीं भारी बरसात की संभावना बनी हुई है इसके बादा ये आपको जानकारी देते हैं हमारे अगले राज केरल के बारे में यहाँ पर कुछ एक इलाकों के अंदर तेज बरसात होनी के संभावना है और अंतवे बात करते हैं लक्षुदीब की यहाँ पर बिजली की चमक के साथ तेज हवाएं चल सकती है यह तो बात हुई पांच बड़ी खबरों की अब इसके साथ ही बढ़ते हैं मौसम खबर में आगे और अब बात करते हैं मौसम में जो वार्निंग है वो कहां जो है जारी की गई है मौसम विभाग दोरा इसके बारे में आपको अपडेट दे देते हैं यहाँ पर हम सबसे पहले जो है वो शुरॉत करना चाहेंगे हमारे जो दक्षिड भारत है वहां से तो यहाँ पर तमिलणाडू और पुडूचेरी में जो है वो नजर बनाए रखने की आवशकता है यहाँ पर जो है वो परसात हो सकती है इसके साथ ही अगर बात करें केरल की तो यहाँ पर भी वर्शा होने के संभावना है लक्षुदी पर अगर नज़र डाले तो यहाँ पर तेज हवाओं के साथ वर्शा होने के अनुमान लगाए जा रहे हैं पुर्वतर भारत में नागलैन, मनिपूर, मिजरम और तृपुरा के अंदर जो है वो घना कोहरा चासकता है और बिहार में भी घने कोहरे की चादर देखी जा सकती है इसके साथ ही मौसम खबर में बढ़ते हैं आगे और बात कर लिते हैं मौसम पूरवानुमान की और जिसमें हम आपको जानकारी देंगे देश भर में कहां होगी बरसाथ कहा रहेगा मौसम साफ उत्तर पशिम भारत के परिवती एक शेत्रों से अगर शुरुआत करें तो लेल भारत के उपिमाले पश्यमंगाल और सिक्किम में जो है वो बरसाथ हो सकती है शेश राज यानि की बिहार जार्खंड और डिशा और गांगे पश्यमंगाल में मौसम किस्तिती सामाने रूप से साफ रहेगी अरुनाश और प्रदेश में वर्शा होनी की संभावना है असम भारत का तो पश्यम भारत के अंदर हमारे जो राजे आते हैं उसमें है कोंकंड गोवा तो यहां पर भी जो है वो कहीं कहीं बरसाथ हो सकती है मध्य महाराश मराटवारा में मौसम साफ बना रहेगा गुजरात सुराश्ट कर्श में भी धूप खिल रहेगी मध्य भारत के पश्यमी मध्य प्रदेश में कहीं कहीं वर्शा होने की संभावना है पूर में मध्य प्रदेश चतीजगर और विधर में जो है मौसम शुष्क रहेगा अब आईए मौसम खबर में बढ़ते हैं आगे मौसम की चाल कि अगर आपको जानकारी दे तो उसमें हम आपको होई है तो वहीं पूर्वोत्तर भारत के लगबख सभी राजयों यानि के अरणाशर प्रदेश असम में खालिया नागलेंड मनिपूर मिजरम और तृपुरा में भी पिछले 24 गंटों के दौरान वर्शा देखने को मिली दक्षिन भारत के तटिया अंत्र प्रदेश राल के पश्मी मध्यप्रदेश में भी पिछले 24 गंटों के दौरान वर्शाथ देखने को मिली पूर्वी मध्यप्रदेश में भी बादल बरसे तो वहीं विधर में भी जो है पिछले 24 गंटे को देरवान वर्शाथ हुई है यह हमने आपको जानकारी दी है मौसम की चाल के ब प्रोसबजी का स्वाध पराए और घरवालों का प्यार पाए गोल्डी सबसी मसाले जहाँ जाहे रिष्टा बनाए गोल्डी मसाले मम्मी, मम्मी, कॉलिज की डिकी टीमेगि देशिक्टीमे क्योंanchon नो गया, कॉलेज की टीम में में तो आगया कंर नो प्रसेशन कप कर रखरा ह prose कि था है काम तुम बोटर बनके इश की टीम का त। देश का फॉर बरो, देश की टीम का तुमस्षा बनो बोट करना से तुम्हारा अधिकारी नहीं, बल्कि तुम्हारा कर्तवद्य भी है, समझें? जिया, अगर आप भी 18 साल के हो रहे हैं, तो आज ही वोटर हेल्प्लाइन आप डाउन्लोड करके, बोटर लिस्में अपना नाम जुड़वा कर बोटर बनें. और हाँ, एग्जिस्टिंग वोटर भी अपनी जानकारी वोटर लिस्में अपडेट करें, जिससे देश की टीम और मजबूत बनें. वोटर लिस्में नाम, बतलब देश के लिए वोट करने का अधिकार, यानि देश की टीम में रेजिस्ट्रेशन. पर आप सभी का स्वागत है, दूर दरशन किसान के मौसम खबर में आईए, बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं तापमान की स्थितिकी, जिसमें हम आपको बताएंगे कि पिछले 24 घंटों के दौरान नियुनतम और अधिक्तम तापमान जो है, वो देश में कैसा रहा कुछ राज हैं जिनके बारे में हम आपको जानकारी देंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर शुरुआत करेंगे नियुनतम तापमान के स्थिति के साथ, तो पंजाब और हर्याना में नियुनतम तापमान सामानी की तुल्सिस तक जादा दर्श किया गया, उत्राखंड और सामानी की मुकाबले पांच डिग्री ज्यादा दर्श किया गया, इसके साथ ही बढ़ते हैं आगे, और अब हम यहाँ पर रुख कर लेते हैं, पूरवी भारत के बिहार का, तो यहाँ पर बिहार में नियुनतम तापमान सामानी की तुल्ला में पांच डिग्री सेल्सियस ज्यादा रिकॉर्ड किया गया, और ऐसा ही तापमान ज्हारखन में भी जो है वो देखने को मिला, गांगे पश्चिमंगाल और डिर्शा की अगर आपको जानकारी दे तो यहाँ पर भी नियुनतम तापमान सामानी की मुकाबले तीन से पांच डिग्री ज्यादा दर्श क में भी नियुनतम तापमान की ऐसी ही स्तिती देखने को मिली है, तमिल नाडू पुडू चेरी में भी नियुनतम तापमान इसी प्रकार का रहा, सुराश्ट और कचका अगर रुक करें तो यहाँ पर नियुनतम तापमान सामानी की तुलना में एक सली के तीन डिग्री सेल सेर्फ जड़े अर्हाई आधिक्त मतार कि या अधिक्तर प्रफितर जांकारि तक वराम पर तक पहुंचा रहे हैं और इसके साथ ही अब हम बढ़ते हैं आगे पूर्वोत्तर भारत के असम और मेगाले का रुख करें तो यहां पर अधिक्तम तापमान सामानी के मुकाबले एक से लेके तीन दिग्री सेलसियस तक कम रिकॉर्ड किया गया नागलेन मनेपुर मिजरम और थरपुरा में दिग्री सेलसियस तक कम दर्च किया गया है और अब आये बढ़ते हैं आगे और अब बात कर लेते हैं हम लक्षुदीब की तो यहां पर अधिक्तम तापमान जो है वो सामानी के तुल्ला में एक से लेके तीन दिग्री सेलसियस तक कम आखा गया है इसके साथ ही बढ़ते ह आगे आपको गुजरात के अगर जानकारी दे तो यहां पर अधिक्तम तापमान सामानी के मुकाबले एक सले के तीन डिगरी सेलसेस तक कम रिकॉर्ड किया गया वही कौनकन और गोवा में भी अधिक्तम तापमान की यही स्थिती देखने को मिली है तो वहीं दूसरी और केरल के पुल नूर में सबसे जादा धिक्तम तापमान 35.6 डिगरी सेलसेस दर्च किया गया है और आएए बढ़ते हैं आगे और अज़र डालेते हैं देश के शेश राजों की तापमान की स्थिती पर झालेते हैं यहीं पर इसके साथ ही मौसम खबर में वक्त हो चला है एक और चोटे से ब्रेक का जल लोटेंगे वापस अने जानकारियों के साथ आपका ही मजाए देखते रहिए दूर दर्शन के साथ अजिए ब्रेका प्यार पाए गोल्डी सबसी मसाले जहां जाये रिष्ता बदाए गोल्डी मसाले मिलिये ग्रोप्लस से हमारा भरोसे बंद कोरोवन डा लेकर राया है एक खास तक्नीक वाला पांच पोशन तत्तों से भरा ग्रोव मोर ग्रोप्लस इसे इस्तेमाल करने से पौदों को मिले अधिक पोशन जिसे ना किवल आपको बंपर फसल मिले बल्कि मिट्टी भी सौस्टा पर ऊपड़ जाओ बने क्यों ना इक पार आप भी ग्रोप्लस अपना एक अन्मोल तोफा जो बनाए मिट्टी को सोना और फसल को बे मिसाल कब तक लंबी लाइनों में ओमर विदाईएगा इजिटल पेमेंट अपनाईएगा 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 इजिटल कि प्रक्य बाद एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है दूर दर्शन किसान के मौसम खबर में अब आए बढ़ते हैं आगे बात कर लिते हैं वायू गुडवत्ता के बारे में यानि की वायू गुडवत्ता सूचकांग के आधार पर कौन-कौन से राज हैं जहां पर जो वा की थोड़ी खराब स्थिती में रिकॉर्ड की जा सकती है इसके बाद बात आती है लखनो की 217 है यहां पर यह भी थोड़ी खराब स्थिती में दर्च किया जा सकता है बढ़ते हैं और अब हम बात कर लेते हैं हमारे अगले शहर पटना की 98 है यहां पर जो वायू की स्थित भी एक अच्छी स्थिती में देखा जा सकता है और अब बात कर लेते हैं हमारे अगले शहर यानि कि हैदराबाद के बारे में 85 यहाँ पर जो है वो रिकॉर्ड की गई है वायू गुडवत्ता सूचकांग के अधार पर वायू और यह भी एक अच्छी स्थिती में देखने को 246 है यहाँ पर यह एक संतोष जनक स्थिती में इसको देखा जा सकता है यानि कि यहाँ पर थोड़कूर्वान अंवान के बारे में कहाँ कहाँ आप जा सकते हैं वहां के मौसम और तापमान का हाल लेला दाक मान चार डिगरी सेलसियस, नियुनतम तापमान माईनस दस और माईनस ग्यारा डिगरी सेलसियस, सुमवार और मंगलवार को यहाँ पर बादल थोड़े बहुँ चाहे रह सकते हैं, अधिक्तम तापमान चार और तीन डिगरी सेलसियस, नियुनतम तापमान माईनस ग्यारा और आपको ले लद्दा के बारे में जो है वो जानकारी दी है इसके साथ ही बढ़ते हैं आगे हिमाचर प्रदेश के मनाली के अगर बात करें तो शनिवार और अविवार को यहाँ पर आपको मौसम सुहाब ना मिलेगा अच्छी खासी धूब जो है वो खिली रहेगी अधिक तम तापमान पर 네ज़र दालते हैं न्यूटब तापमान एक और दो डिगरी सेलसेश सुमवार को लेकिन यहाँ पर बरसात हो सकती है अधिक्तम टापमान में कोई बदलाव नहीं 15 degree Celsius रहेगा निउतम टापमान 1 degree Celsius मंगलवार को यहां पर थोड़े बादल चाहे रह सकते हैं अधिक्तम टापमान भी 1 degree Celsius तक कम जा सकता है यानि की 14 दिग्री सेल्सियस रहेगा पंजाब के अमरित सरका यह रुख कर लेते हैं शरिवार को यहाँ पर धूंद छाई रहे सकती है अधिक्तम तापमान 22 दिग्री सेल्सियस नियूंतम तापमान 7 सुमवार से लेके मंगलवार तक यहाँ पर अच्छी खासी धूप खिली रहेगी अधिक्तम तापमान, रविवार को रहेगा 21 degree Celsius, निउन्टम तापमान 7 degree Celsius, सोमवार और मंगलवार को अधिक्तम तापमान, 22 degree Celsius निउन्टम तापमान, 7 और 8 degree Celsius दर्च के आर जा सकता है इसके बाद अब रुख कर देते हैं हम राजधानी दिल्ली का तो चारों ही दिन अगले यहां पर थोड़ी धुंद जो है वो च्छाई रह सकती है बादल च्छाई रह सकते हैं अधिक्तम तापमान पर अगर नज़र डाले तो अधिक्तम तापमान शनिवार और अविवार को रहेगा 25-24 डिग्री सेल्सियस न्य यहां पर भी चारों ही दिन कोहरा रह सकता है अधिक्तम तापमान पर अगर नज़र डाले तो शनिवार और विवार को रहेगा 23-24 डिग्री सेल्सियस 9-14 और बात कर लेते हैं दक्ष्न भारत के तमिल्नाडु के ऊटी की तो शनिवार को यहां पर बढसात मिल सकती है अधि नियुनतम तापमान धोनों ही दिन रहेगा 12 दिगरिस bumped को यहाँ वह बरसात हो सकती है और नियुनतम तापमान यहां पर रहेगा 12 दिगरिस benefici act और अब बात कर लिते हैं केरल के कुन्नूर की तो शरिवार से लिके मंगलवार तक चारो ही दिन यहाँ पर जो है वो अच्छी खासी बरसात होने की संभावना है अधिकतम तापमा चारो ही दिन एक जैसे देखने को मिल सकते हैं जैसे कि आप देख भी रहे होंगे 35 डिगरी स जो मुंबई है यहाँ का रुक करते हैं अगर आप यहाँ पर जाने की सोच रहे हैं तो चारो ही दिन आपको मौसम सुहाब न मिलेगा यानि कि चारो ही दिन यहाँ पर धूप के लिए रहेगी अधिकतम तापमान शरिवार और अविवार को रहेगा 33 डिगरी सेल्सियस और सोंवार और मंगलवार को रहेगा 32 डिगरी सेल्सियस निषूनतम तापमान प्र नजर डाले तो 22 तैस और 21 डिगरी सेल्सियस निषूनतम तापमान की स्थिती देखने को मिल सकती है और आब हम here पर बात कर लिते हैं गुजरात के पोरबंदर की तो शनिवार को यहाँ पर दूप के लिए रहेगी अधिक्तम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस, न्यूंतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस, देखा जाये तो अधिक्तम तापमान चारों ही दिन एक जैसे बने हुए है, रविवार से लेके मंगलवार तक यहाँ पर थोड़े बादल चाहे रहे सकते हैं, अ हमारे खेतों के अंदर कई तरह की फसले जो है वो लगी हुई है, कुछ फसलों में जो है वो कौन-कौन से क्रिशी कारे करने की आवशक्ता है, आज हम खास तोर से जानकारी लेकर आए हैं हमारे बिहार और चारखंड के किसानों के लिए, तो क्रिशी विग्यानिकों की सला पर आधारत देखते हैं ये खास रुपॉर्ट प्याज के खेत में सिचाई कर सकते हैं, इसके अलावा आलू के खेत में सिचाई करें, आलू के खेत में निराई करते रहें, आलू के खेत में जरूरी उर्वरक का इस्तेमाल कर लें, बिहार में लाल मिर्च और बैंगन के खेत में निराई करते रहें, किसान राई की केसान मक्य की बुआई करद拆 रहे ईस समय आलू की बुआई करिये आलू में की लगने की संभावना बनी हुई है ऐसे में आलू में कीटों से बचाव के लिए कृषविशेशग्यों की सलाह से कीतनाशक का प्रयोग करते के लिए समय उप्योगор और जार्खन के किसानों के लिए क्या है कृष्षी विज्यानिकों के सलह भी आपने जनावायी रुख कर लेते हैं भारत मौसम विज्ञान विभाग पूने की विशेशग्य जो है वो हमारे साथ जुड़ी हैं डॉक्टर जया धामी परिहार और वो कौन-कौन परिपक्के धान की बच्ची हुई फसल की कटाई यतासिकर पून करें तथा गहाई के बाद अनाज को धूप में सुका कर उचित भंडारन करें आंत्रिपरदेश में धान के पके हुए दानों के अंकुरण को रोगने और कवक से बचाव के लिए 5 प्रतिसत नमक के घोल का चिड़काव करें मौसम पूरवनुमान के अनुसार तमिलनाडू में दिनांग 8 और 9 दिसंबर को तथा केरल में दिनांग 8 से 10 दिसंबर तक छुटपुट इस्तानों पर भारी बारिस होने की संभावना है अतहा कटाई की गई फसलों को सुरक्सित इस्तानों पर रखना सुनिश्चित करें या खेतों में रखी कटी हुई उपज को तिरपाल या पॉलितिन सीट से ढख दें जल जमाव से बचने के लिए खेतों में जल निकासी की उचित विवस्ता सुनिश्चित करें केरल में तेज हवाओं के चलने की संभावना को देखते हुए केला वे टमाटर जैसी कोमल तने वाली फसलों को सहरा प्रदान करने की सलावी दी जाती है करनाटक में धान, मिर्च, मूँफली और जल्दी बोई गई अरहर की फसल की कटाई तथा कॉफी के फलों एवं कपास की तुड़ाई करें इसके साथ ही कम अवधिवाली डालों जैसे कुल्ती, मूँग या उड़त की बुवाई करें जल्दी बोई गई जुआर की फसल इस समय दाना भरने की अवस्था में है अथा दानों के समुचित विकास के लिए फसल को कम से कम एक या दो सुरक सात्मक सिचाई प्रदान करें उड़िसा में धान, फूल गोबी, पत्ता गोबी की कटाई तथा कपास की तुड़ाई करें साथ ही रभी मक्का तथा मुँग फली की बुवाई भी कर सकते हैं पस्चिम बंगाल में गेहूं की बुवाई करें रभी मक्का एवं चना, मसूर और सर्सों की बुवाई काकारी भी पून करें तटी छेत्रों में बोरोधान की नरसरी बुवाई करें जारखंड में चने की उननत किस्मों की बुवाई के लिए खेत तयार करें एवं सीतकालिन सबजीयों की नरसरी बुवाई या रुपाई पून करें इसके साथ ही मटर, चना, मूँ और कंद आदी फसलों की बुवाई भी कर सकते हैं तो अभी आपने डॉक्टर जयाधामी परिहार से जाना कि हमारे देश के बाकी के हिस्सों में इसके साथ या यह बढ़ते हैं आगर आप बात कर लेते हैं आज की फसलों की किसान भाईयोबहनों आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं धन्या फसलों के बार में जी हां, इस बक्त धनिया की बुवाई का समय चेल रहा है धनिये का इस्तेमाल दो तरीके से किया जा सकता है पत्ती और उसके बीज के रूप के अंदर तो किस तरीके से आपने करनी है धनिये की बुवाई कौन सी अच्छी किसम है जिसका आप चैन कर सकते हैं आए तमाम जानकारिया हासल करें कारकरम के इस भाग में धनिये की खेती के लिए दोमट मिट्टी सबसे अच्छी मानी चाती है इसे अच्छे जिवान श्युक्त भारी भूमी में भी उगाया जा सकता है खेत में जल निकासी का उच्चित इंतजान जरूरी है बोनी से पहले खेत को अच्छी तरह जोत ले और मिट्टी को भुर्भुरा बना ले साथ ही मिट्टी को सम्तल कर ले आखरी जुताई में 100 से 120 कुइंटल प्रती हेक्टेर की दर से गोबर की खाद मिला दे बीज की मात्रा बुआई और सीचाई की दशा पंदिर भर करती है सीचित दशा में 12 से 15 किलो बीज प्रती हेक्टेर डाले जबकि असीचित दशा में इतनी ही जमीन के लिए 25 से 30 किलो बीज की जरूरत होगी बोनी से पहले बीज को प्चारित जरूर कर ले साथी बुआई से पहले बीज को 12 घंटे पानी में भिगो कर रखे कतार से कतार की दूरी 20 से 30 सेंटीमींटर जबकि गहराई 2 से 2,5 सेंटीमींटर रखे पूरी फसल में 4-5 से चाई की जरूरत होती है पहली सी चाई बुआई के 30 से 35 दिन बाद, दूसरी 60 से 70 दिन बाद, तीसरी 80 से 90 दिनों के बाद और चोथी 100 से 105 दिन बाद करे पहली सी चाई के बाद निराई गुडाई करके खर्पतवार निकाल दे एक महा बाद फिर से निराई गुडाई करे खर्पदवार की रोग थाम के लिए विशेशग्यों की सलहा पर उचित दवाओं का छुड़काव करे धनिये में उक्ठा रोग चोरनिल आसिता रोग हो सकता है इसे ग्रामिन भाशा में दहिया भी कहा जाता है रोग थाम के लिए रोग अवरोधी प्रजातियां बोकर भी बिमारियों से बचा जा सकता है फसल शक्र अपनाना भी बहतर रहता है लेकर किसान इस बात का ध्यान रखे कि फसल में किसी भी तरह की दवा का छुड़काव करने से पहले प्रिशी विशिशग्यों की जलहा जरूर ले पूरी फसल होने पर पत्तियों की तुड़ाई साथधानी से करे ध्यान रहे तोड़ते समें पत्तियां बर्बाद ना होने पाए एक हेक्टेर जमीन से 125 से 140 कुइंटल तक हरी पत्तियां ली जा सकती है तो अभी आपने धनिये से संबंदित तमाम विशेश जानकारियां हासिल की इसके साथ ही आपको बता दे अगर आप मौसम खबर को दुबारा से देखना चाते हैं तो टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं इस QR कोड को स्कैन कीजिए इससे सीदा आप हमारे यूट्यूब चैनल पर चले जाएंगे महां जाकर भी आप ले सकते हैं मौसम का हाल मौसम खबर के साथ तो आज के लिए मौसम खबर में बस इतना ही उमीद है मौसम खबर से आप सभी को मदद मिल रही होगी मौसम का ताज़ा हाल और खुशी सला लेकर फिर होंगे हाजर देखते रहे हैं दूरदाशन के साथ और मुझे दीजे चाहसा नमस्कार